आज हम आप लोगों को क्लाइन फेल्टर सेंड्रोम के बारे मताएंगे तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लाते देखे चलिए शुरू करते हैं तो सन 1942 इस भी में H.F. क्लाइन फेल्टर नामक अमेरिकन वैग्यानिक ने इस प्रकार के आसामार ने पूरूसों का वर्ण किया था मतलब ये हुआ कि क्लाइन फेल्टर सेंड्रोम की जानकारी जिकेसुकों और विसेसग्यों को सन 1942 से हुई और H.F. क्लाइन फेल्टर नामके एक अमेरिकी वैग्यानिक थे इन्होंने इस तरीके के जो रोग होते हैं इस तरीके के जो सेंड्रोम होते हैं उनकी खोज पूरूसों में की थी यानि खोज का वर्णन पूरूसों में सबसे पहले इन्होंने किया था और आपको बता दें कि लगभग 500 पुरुसों में से एक में क्लाइन फिल्टर सिंड्रोम पाया जाता है और क्लाइन फिल्टर सिंड्रोम लिंग गुर्षोत्रों की ट्राई सोमी के कारण होता है क्या कहा गया है क्लाइन फिल्टर सिंड्रोम लिंग गुर्षूत्रों की ट्राई सोमिक के काण होता है इसका क्या मतलब है मतलब इन विक्तियों के लिंग गुर्षूत्र दो के बजाए तीन हो जाते हैं लिंग गुर्षूत्र दो होते हैं, हम सभी लोग जानते हैं, वह में दो के बजाए तीन हो जाते हैं, और जब गुर्षूत्र दो की जगह पर तीन हो जाते हैं, तो उसे ही ट्राइसोमिक अवस्था बोला जाता है, ट्राइ का अर्थ है तीन, और सोमिक का मतलब है क्रोमोसोम या गुर्षूत्र अर्थात लिंग गुर्षूत्र की ट्राइसोमिक अवस्था के कारण इस तरीके का सिंड्रोम हो जाता है इस पूरी लाइन का ये अर्थ हुआ इनमें XXY लिंग गुर्षूत्र होते हैं अर्थात इनमें 47 गुर्षूत्र होते हैं मतलब ये हुआ कि इनमें एक extra chromosome या गुर्षूत्र आ जाता है आम तवर पर 46 गुर्षूत्र होते हैं हम सभी लोग जानते हैं कि मानों कि एक कुछका में 46 गुर्षूत्र पाया जाते हैं लेकिन एक बढ़ गया, x गुर्षूत्र एक बढ़ गया तो कुल कितने हो गया, 47 हो जाते हैं यानि एक्जाम में इसे हम कैसे लिखेंगे 2N प्लस 1 is equal to 47 ऐसे लिख देंगे चाहें आप लिख सकते हैं कि 44 प्लस X, X, Y ऐसे लिख सकते हैं तो ये इतने गुर्षूत्र यानि X-X-Y लिंग गुर्षूत्र इसमें हो जाते हैं यानि कुल मिला करके 47 गुर्षूत्र हो जाते हैं इनमें पूरुस वा इस्त्रियों के लक्षण का मिस्त्रन हो जाता है चुकि इसमें इस्त्रिवाला भी गुर्षूत्र है पूरुस वाला के व्रेशन तथा अन्य जननांग वा जनन ग्रंथियां अल्प विक्सित होती हैं। इसे हाइपो गोनेडिज्म कहा जाता है। कहने का मतलब यह हुआ कि इनमें अतरिक्त X गुर्षूत्र आ गया। अब अतरिक्त X गुर्षूत्र आया है और Y गुर्षूत्र भी है तो Y गुर्षूत्र के कारण नर के लक्षण विक्सित हो जाते हैं। नहीं बनेंगे और जो व्रषण होंगे वो छोटे-छोटे हो जाएंगे। खुल मिलाकर कहें तो जननांग अल्प विक्सित हो जाते हैं। इसलिए कहा गया कि जनन ग्रंथियां अल्प विक्सित हो जाते हैं। और इस पूरी किरिया को इस तरीके का जो लक्षन हो जाता है, इसे हाइपो गोनेडिज्म बोला जाता है, हाइपो गोनेडिज्म. इन में सुक्राण नहीं बनते हैं और ये नर बांध ही होते हैं बांध यानि इस्ट्राइल होते हैं इस्त्रियों के समान इनके चेहरे और सरीर पर बाल कम होते हैं और इस्त्रियों में यानि इन में इस्त्रियों जैसे अस्तन भी दिक्सित हो जाते हैं इस किरिया को गायनिको मेश्टिया कहा जाता है गैलिको मेश्टिया बोलते हैं कुल मिला कर कहने का यह मतलब हुआ कि अब इनमें सुकुनार नहीं बनते हैं इसलिए ये नर बांधे होते हैं या इस्ट्राइल होते हैं अर्थात इनमें इस्त्रियों के समान लक्षड आ जाते हैं इस्तियों जैसे लग्षड दिखने लगते हैं जैसे कौन कौन से सरीर पर बाल होते ही नहीं है या होते भी है तो बहुत कम होते हैं जैसे इस्तियों के सरीर पर बाल नहीं होते हैं वैसे ही इनमें सरीर पर बाल होते ही नहीं है या होंगे तो बहुत कम होंगे इस इस्तिति को क्या कहा गया है गायनिको मेश्टिया बोला जाता है ये आसामान ने पुरुष आसामान ने अंडों वा सामान ने सुक्राणों से अधवा सामान ने अंडों वा आसामान ने सुक्राणों में निसेचन होने पर बनते हैं और ये आसामान ने अंडे या सुक्राणों एक्स गुरुष उत्रों के आवियोजन से बनते हैं चिप्त होते हैं, नपुनसक होते हैं तो ये आप लाइज समझ गए ये फिर ऐसे क्लाइन फेल्टर से संड्रों भी पाया जाते हैं जिनमें लिंग गुरुष उत्र एक्स वाई-वै इन्में इस तरीकेगें गुरुष उत्रों ये वाई-वाई होगा फिर एक्स एक्स ही ह सकता हो या तीन से अधिक भी कभी कभी पाया जाते हैं जैसा कि आप हों दिखा रहे हैं